नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार। उत्तर प्रदेश में 403 विधानसभा सीटों पर चुनाव होने हैं 7 चरणों में, और पूरी लड़ाई को 80 बनाम 20 का कहा जा रहा है। बीजेपी वाले अपने हिसाब से कह रहे हैं, समाजवादी पार्टी अपने हिसाब से कह रही है और कांग्रेस और बसपा तो बिल्कुल सीन में नजर ही नहीं आ रही है। इन तमाम खबरों के बीच में वहां पर तमाम पार्टियां अपने अपने हिसाब से दमखम लगा रही हैं। अब उम्मीदवार तय किए जा रहे हैं, लिस्ट पर लिस्ट आ रही है और इन तमाम चीज़ों के बीच में एक वीडियो बहुत तेजी से वायरल हो रहा है। इस वीडियो में एक शख्स है, एक धर्म विशेष से आते हैं, टोपी वाले हैं तो समझ जाइए कि धर्म क्या है उनका। अब पुलिस वाले ने उनको रोका है। उत्तर प्रदेश के संभल जिले का वीडियो है और Sambhal Police ने उस युवक को इसलिए रोका है क्योंकि बाइक पर दो लोग बैठे हुए हैं, एक आगे चला रहा है और एक पीछे बच्चा, एक लड़का बैठा हुआ है और इन दोनों ने टोपी लगा रखी है, हेलमेट है नहीं और मास्क है नहीं। अब नियम के हिसाब से मास्क सार्वजनिक स्थलों पर उत्तर प्रदेश में भी पहनना जरूरी किया गया है और इसके साथ साथ मोटर व्हीकल एक्ट के हिसाब से देश भर में कहीं भी आप चल रहे हैं तो आपको हेलमेट पहनना कंपलसरी किया गया है। लेकिन अब इनकी दादागिरी इस तरीके की है कि इन्होंने टोपी लगा रखी है, लिहाजा साहब हेलमेट नहीं पहनेंगे। और इसी के बाद जो है ये पूरा विवाद शुरू होता है। Sambhal Police, उत्तर प्रदेश की जो संभल जिले की पुलिस है वो उसको रोकती है, फाइन काटा जाता है। उसके बाद वो युवक बड़े तैश में कहता है कि चाहे जितनी भी फाइन काट लो, गाड़ी इतनी कीमत की फाइन काट लो, अभी भर देंगे, लेकिन जब सरकार आएगी तो हिसाब करेंगे। अब सरकार किसकी आने वाली है अब तो वो शख्स जाने, लेकिन क्योंकि सरकार वहां पर योगी बाबा की है तो वो चाहते होंगे शायद दूसरी सरकार आए तो वो अपने हिसाब से अपनी ताकत को दिखाएंगे। और इसी को अब बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता संबित पात्रा ने अपने Facebook पेज पर शेयर करते हुए लिखा है कि ये लड़ाई इसी 20% वाली मानसिकता बनाम 80% लोगों की है और उत्तर प्रदेश में यही होने वाला है। बीजेपी पूरी तरीके से उत्तर प्रदेश के अंदर में इसको हिंदू मुस्लिम करके चुनाव में जो वोटर्स है उसको बांटना चाहते हैं, तो दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी चाहती है कि चुनाव जाति के आधार पर हो। लेकिन अब इस तरह के वीडियो सामने आएंगे तो जाहिर तौर पर जो एक तरीके से कहें कि बीजेपी चाहती है उसको एक तरीके से लोग जो है उस तरफ ज़्यादा झुकेंगे। अब पूरा वीडियो में क्या कुछ है सुनिए।
वक्त बता देगा, कोई बात नहीं है। आपको तो जितना बढ़ा के चालान काटना है इतना बढ़ा के काट लो, हर चीज का काट लो, बस सही है।
क्या खाओगे? ठीक। हाँ, तो आप क्या करो, खा जाओ मुझे।
ये वक्त बताएगा जब सरकार आएगी तो। मनमानी कर रहा हो ना तुम लोग,
अगर सरकार आए तो फिर भी हीरा, फिर क्या होगा?
ये वक्त बता देंगे। ये तो हम ही ना रहने के, या आप ही ना रहोगे। संभल संभल हम छोड़ देंगे या आप छोड़ दोगे,
ठीक है, तो अपनी तैयारी कर दो चलने की, मैं तो यही रहूंगा।
बस बस वो बता देंगे हम तुम्हें, बता देंगे।
ठीक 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 है, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जितना हो सकता हो बढ़ा के काट देना, गाड़ी भी किर में करवा देना।
तो उत्तर प्रदेश में कुल 7 चरणों में चुनाव होने हैं और चुनाव के अंतिम का जो अंतिम चरण है वो 7 तारीख को है, यानी कि 7 मार्च को, और 10 मार्च को उत्तर प्रदेश में चुनावी नतीजे आएंगे। अखिलेश यादव ने योगी आदित्यनाथ के गोरखपुर जाने के लिए 11 मार्च का टिकट काट दिया है। तो दूसरी तरफ बीजेपी कह रही है कि वो कितने भी लोगों को पार्टी से तोड़ के लिए जाए, चाहे मंत्री चले गए हों, विधायक चले गए हों, आना तो योगी को ही है और इस तरह के दावे गढ़े जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव बड़ा दिलचस्प सा है। दिलचस्प इस लिहाज से क्योंकि अभी पिछले कुछ दिनों से, जिस दिन से चुनावी तारीखों का ऐलान हुआ है, स्वामी प्रसाद मौर्य के साथ साथ कई मंत्री, कई विधायक जिन्होंने 5 साल तक लगभग लगभग योगी कैबिनेट में मलाई खाई या मलाई एक तरीके से कहें कि कुर्सी पे बने रहे, वो लोग अब वहां से छोड़ करके अब चले गए हैं समाजवादी पार्टी के साथ, कुछ शामिल हो गए हैं, कुछ होने वाले हैं। और इन तमाम खबरों के बीच में एक तरफ जहां समाजवादी पार्टी ये मान के चल रही है कि उनका जनाधार बढ़ रहा है, इन नेताओं के आने से उनकी ताकत में इजाफा हो रहा है और वो जीत के करीब पहुंच रहे हैं, तो दूसरी तरफ बीजेपी का अपना दावा है और दावा ये कि जीत तो योगी ही रहे हैं। अब ऐसे में इस वीडियो को लाने के पीछे का मकसद सिर्फ यही है कि देखिए कि कानून सबके लिए एक बराबर है और News4Nation भी इस बात की वकालत करता है कि कानून सबके लिए जैसा है, आप किसी भी धर्म मजहब को मानने वाले हैं क्योंकि हम सब भारतीय हैं, लिहाजा कानून तो एक ही तरीके से होता है। लेकिन अब एक शख्स का पुलिस वालों को इस तरीके से धमकी देना कि जितनी फ़ाइन लेना है ले लो, हमारी सरकार आएगी तो सब कुछ वसूल लेंगे तुमसे, इतनी फ़ाइन ले लो जितनी हमारी गाड़ी की कीमत है, और ये सब कुछ हो रहा है पुलिस वाले के सामने। और एक पुलिस वाले ने इस वीडियो को रिकॉर्ड किया। संभल जिले का, उत्तर प्रदेश का यूपी का पूरा वाकया है। और उसके बाद अब इसको बीजेपी जो है Twitter या Facebook पर इस वीडियो को शेयर करके जो है दिखाने की कोशिश कर रही है, उस बात को ये बताने की कोशिश कर रही है जिसके हिसाब से 80 बनाम 20 की लड़ाई को वो आगे लेके जाना चाहती है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।